हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल स्टेडी विद इदानजली तो हो चुकी है मेरी मॉर्निंग और यहां पर बैटकर मैं वाम वाटर ने इंच्वाय कर रही है अपनी बालकनी में घर आफ्टर उसके बाद मैंने स्टाइक किया अपना लिए चाय बनाना और स्टार्ट कर द पर मैं सोच रही हूं इसके बाद आरांड 3-4 आवर के बाद करूं क्योंकि एडिटोरियन एनलाइस वीडियो मैंने जो मॉर्निंग में देख लिया था तो सोच रही हो कि पहले यह कर लो क्योंकि रिवीजन करना है नियूस का बलकी हो गया नियूस इस पूरे वीक का तो सो तो बॉट 3ं1 सेक्षन कंप्लीट करों क्योंकि टेस्ट देना है तो वही है कि स्टरों अच्छे से आज ज़्याद से ज्यादर को अपक्र करने की कोशिश करूंकि तो मैं आएर के 2 टेस्ट देने वाली हूं 29 को भी दूंग costume 13 लाइवा और 30 को हो 7 त 15 ओने 15 नों 0 1 टेस्ट golden face of their relationship examine तो हमें examine करना है इसको examine करना है और ये 150 words का question है टेम माकर तो इसको भी लिखेंगे और आप लोग चाहें तो इसको आप लोग भी attempt कीजिए और देखिए आपका answer writing कैसी है और मैं अपना answer आपको इसी वीडियो पे share कर दूँगी एंड मैं इस वीडियो के तो आप भी उसको देख लीजीगा तो answer writing इसके बात करेंगे तो चलिए पहले इसको पढ़ते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ इंडिया और अफगानिस्तन रिलेशन में पढ़ रही हूं आज तो इसको किस तरीके सबसे पहले इंडिया अफगानिस्तन रिलेशन कि पहले एंडियो क्या रही है तो जानो फिर वहां की Allah के पॉलिटी जानो की पॉलिटी के बाद जेग्राफी बनती है जो ग्राफिक वाद पॉलिटी बनती है तो उसकी पॉलिटिकल स्फियर जानो फिर उसकी और इकोनॉमिक कॉंजेकलिस जानो इकोनुमिक कैसा है अफगानिस्तान क्या रिसोसिज मिलते हैं क्यों इस ट्रॉंक है और फिर उसके बात इंडिया और बंगलादेश के जो अभी तक फिर उसके बाद Suswiat analysis करेंगे स्वेट क्या होता है इंडिया बांगलादेशन की strength क्या है weakness क्या है ठीकिए वह से हमारे पस अर अपरिचूनिटि क्या है इंडिया बांगलादेश के साद एलेशन्सिप विलीट करने के लिए और हमारे threats क्या हैं इंडिया बांगलादिस relationship में तो यह जो analysis कर लेंगे इससे हमारा कोई भी अगर theme based question आएगा अगर इंडिया के रिजन पर पर किसी भी organization पर या फिर इंडिया के relations with other countries के उपर तो हम इसको भी as a one example of one angle include कर सकते हैं इंडिया ना अफगानिस्तान relationship पर आया क्योंकि अभी तालिबाने टेक ओवर कर लिया है तो हम उसको भी लेख सकते हैं तो उसको भी करेंगे में 365 से भी कर रहे हूं जो different monthly current affair उन्सको भी लिख रखा है वही आज revise करना है तो चलिए पहले start करते हैं तो चलिए पहले एक background दे इसमें क्या बोल रहा है कि relationship between people of Afghanistan और इंडिया ट्रेस टुदा इंडिस वैली civilization आपको जैसे हम लोग को पता है कि इंडिस वैली civilization के टाइम से इंडिया और अफगानिस्तान as a one unit रही है तो उस टाइम से हमारा इंडिया अफगानिस्तान के जो इंडिस वैली civilization के टाइम से ही जो डूरेंड लाइन है जो 2-4-3 किलोमीटर की इंटरनेशनल बॉडर लाइन है विट्वीन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो की 1893 में अफगानिस्तान और बिटिश इंडिया के बीच में डाली गई तो उस उसको वह दो कंट पाकिस्तान इंडिया ट्रेसिस तो इंडिस वैली civilization इसको हम अपने एजा इंट्रोड़क्शन और हैडिंग में यूज कर सकते हैं तर नाव जिस दूरेंड लाइन के बारें पारें पारेंड दूरेंड लाइन कट्स तूरू पस्तून ट्राइवल एरियासं फॉदर साउथ तो दूरेंड लाइन उसने कया किया कोई पस्तून एरिया था उसको दो कुदो में वार्फरकेट कर दिया तो इंडिया पाकिस्तान और पाकिस्तान में सिमिलारिटी इस रही जो चब टैप का हमारें इंडिया था तो उसमें ethnical similarities हैं क्योंकि बलोच लोग उधर पे भी रहते थे पस्तूर लोग उधर भी रहते थे वो तो पाकिस्तान जब डिवाड़ वो 1947 में तो उन दोनों में आप similarities आगे अब इसकी जो different states उनोंने involved किया है अफगानिस्तान में उसके बारे मताया गया है कि दूरिंग सोवेट इंटरवेंशन सोवेट ने 1979 जब सोवेट यूनियन ने अफगानिस्तान पे अपना कैप्चर किया इंफ्लियूंस किया इंडिया इस ऑनली कंट्री जिसने वह जो सोवेट की बनाई गई वहां पर अफगानिस्तान में इंडिया ने क्या परवाइड किया इंडिया ने हमनी में लिधी औक अफगान प्रसइडेंड नजब। το इट कहले उस तरह हिजा है आपलोग भी सी तरह किसले कर लीजिये be तो यह मैंने start कर दिया है अपना इंडिया ऑफगानिस्तान रिलीशन्स को डिकोड करना कि क्या इंडिया और अफगानिस्तान रिलीशन्स में क्या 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 गूप्रेशन कंदूर्ण है union आ फकल किPS अपना जो जो जोग्राफिय ऑपिशनल है उसके नोट्स पनाना क्योंकि रह जाता ही है तो मैंने सुचा इसको भी वाइंड आप करतूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं नियूसपेपर से जो नियूसपेपर के आज भी देख लेते हैं तो आज आज आटिकल जीट्वेंटी के उपर हैं सोसल सक्यूरिटी के उपर हैं सबस्क्राइब के अमेंडमेंट बिल के और अपर आटिकल है, लेडि़े लिए पर आटिकल है, और थोड़े पर रिल्मस के और रिलेटेड लगाएंगे हम। अब आपको भी लगाने तो आप इनसाइट पे जाके quiz ले सकते हैं जो डेली गुज आता है इनसाइट का डेलेटेड न्यूस्पेपर और अदर भी न्यूस के रिलेटेड उसमें quiz रहता है तो आप अपने आपको आँ सकते हैं तो यह सारे अर्टिकल से हैं सबसे में चीज आपको Social Security के ऊपर जो आटिकल आया है वो बहुत ही अच्छा आटिकल है दा हिंदू में तो आप उसको बहुत ही अच्छे से रीड करजिए वो उसमें सारा डेट आपको मिल जाएगा तो चली अपनी उसपेपर के जो नोट्स है वो बना लेते हैं उसके बाद आंसर आइटिंग के जम करेंगे चाहिए तो यह लोग मैं लग गई हूं नोट्स बनाने के लिए क्योंकि आटिकल बहुत ही अच्छे शांदार आये थे आज जो कि मैं में आंसर आइटिंग में यू से कर लिजिए तो यह है मेरी आंसर राइटिंग आप देख सकते हैं मैंने इसके बाद आंशा राइटिंग की थी इंडिया और बांग्विदेस रिलेशंशिप के उपर तो आप यह पूरा आंसर आप भी लेख सकते हैं आप भी ट्राइ कर सकते हैं और अपने आंसर को चेक जाद आद तैंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो